जब पूरा देश कोरोना जैसी भयानक आपातकालीन बीमारी से जूझ रहा था, तब हमारे arvind kejriwal जी राजमहल बनाने में बिजी थे अपना। जो इंसान ये कहकर आया कि ये आम आदमी हूँ मैं, आम आदमी की तरह रहूँगा, आम आदमी की तरह सत्ता चलाऊंगा, और वो इंसान आज शीश महल में रह रहा है।
देखिए, ये तो जग जाहिर है कि ऐसा कोई सगा नहीं जिसको kejriwal ने ठगा नहीं।
ई डी की रेड किस पर पड़ेगी? उन्हीं पे पड़ेगी ना जो भ्रष्टाचारी हैं।
<laughs> आप एक बात बताओ, अगर भ्रष्टाचार लोग, भ्रष्टाचारी चोर अच्छे हैं तो फिर चोर लोग कैसे हैं? कि अगर भ्रष्टाचारी वो नहीं है तो फिर भ्रष्टाचारी कैसे होते हैं?
नमस्कार, आप देख रहे हैं saugandh tv और मैं हूं आपके साथ राधिका शर्मा। इस वक्त मैं मौजूद हूं राजीव चौक, इंडिया कनॉट प्लेस के राजीव चौक में, वहां जहां पे kejriwal के जो शीश महल की प्रदर्शनी चल रही है। लगातार बीजेपी की तरफ से यहां पे कार्यकर्ता आ रहे हैं और जिस तरह से बताया जा रहा है kejriwal के शीश महल के बारे में, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं दिल्ली प्रदेश की बीजेपी की महामंत्री। आइए उनसे बात कर लेते हैं, क्या कुछ कहना। ये जो प्रदर्शनी लगाई गई है शीश महल की,
जब पूरा देश कोरोना जैसी भयानक आपातकालीन बीमारी से जूझ रहा था, तब हमारे arvind kejriwal जी राजमहल बनाने में बिजी थे अपना।
जी,
शीश महल बनाया गया, उस समय नव निर्माण किए गए और ये जो शीश महल है ये उसी की देन है। हम सब बीमारी से जूझ रहे थे, हमारे घरों में हमारे अपने परिचित, अपने बहन, अपने भाई, अपने पड़ोसी सब आ, कोरोना से जूझ रहे थे और हमारे हमारे मुख्यमंत्री जी कहाँ बिजी थे? शीश महल बनाने में, अपने घर का नवनिर्माण करने में। जो इंसान ये कहकर आया कि ये आम आदमी हूँ मैं, आम आदमी की तरह रहूँगा, आम आदमी की तरह सत्ता चलाऊंगा, और वो इंसान आज शीश महल में रह रहा है।
हाँ, भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए भ्रष्टाचार में से निकल के आई थी सरकार।
निकल के आई थी ये सरकार सबने, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
देखा जाए अन्ना हजारे का जो आंदोलन था उसमें से आए थे और वही अब इस तरह के जैसे कारनामे देखने में लग रहे हैं। क्या लगता है ये वाकई में जो है एक भ्रष्टाचार ही है?
भ्रष्टाचार है, शर्मसार है। हम लोग शर्मसार हैं कि ऐसे आदमी को हमारे ही भाई बहनों ने सत्ता दे दी दिल्ली की। ये शर्म की बात है हम लोगों के लिए। मतलब कहीं तो shame shame and I think he is not worth it, he should resign immediately. हमारी जनता जब तृप्त थी, दुखी, रो रहे थे लोगों के हर घर में, लोगों के घर में चूल्हे नहीं जल रहे थे, भूखे थे, मतलब खाने के लिए नहीं थे, मजदूर सड़क पे थे, खाने के लिए कुछ नहीं था। ऐसा कोरोना काल जो शायद ऐसी कभी स्थिति नहीं आई।
लेकिन मैडम, कोरोना काल में अगर देखा जाए तो राशन भी बंटवाया गया दिल्ली में, जिनके पास एटलीस्ट राशन कार्ड नहीं थे उन तक को राशन कार्ड दिया गया, भोजन जो है पका के भी दिया गया।
बहुत बाद में, बहुत बाद में, बहुत बाद में हुआ, बहुत बाद में। और भारत सर वो सारा मोदी सरकार ने किया, वो हमारी केंद्र की सरकार थी, हमारे भारतीय जनता पार्टी परिवार ने, सेवा ही संगठन, हमारा भारतीय जनता पार्टी का सेवा ही संगठन एक हमारा बोल है, वाक्य, और हम लोग उसी के निर्धान, हमने जगह जगह स्टॉल लगाए, हमने जगह जगह जनता की सहायता करी। हमारे अपने घर में कुछ था नहीं था, हमने बाहर जाके बांटा। हमारे भारतीय जनता जनता पार्टी परिवार ने ये सब किया, परंतु हमारे मुख्यमंत्री जी डेढ़ दो महीने बाद बाहर निकले, जब अपना शीश महल का पूरा नवनिर्माण कर लिया और उसके बाद जो हमारी केंद्र सरकार ने उन्हें राशन दिया बांटने के लिए, उसके बाद वो बांट बांटना शुरू हुए हैं।
लेकिन देखा जाए तो जगह जगह पे सुबह का, दोपहर का, शाम का, तीनों वक्त का जो खाना बना के भी दिया जा रहा था ताकि असुविधा ना हो, खास करके स्लम एरिया में जहाँ पे झुग्गी झोपड़ी वाला जो होता है एरिया, वहां पे दिया जा रहा था कि उनको कोई असुविधा ना हो ऐसे समय।
हमारे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को प्रधानमंत्री जी ने कह दिया था मीटिंग लेके, एक एक दिन में समझिए दस दस मीटिंग, उससे भी ज़्यादा होती थी, कि आप सब अपने घर से निकलो और जिनके पास जो हो वो जाके जनता में बांटो और उनको दवाई भोजन की कोई कमी ना हो। मैं खुद कोरोना काल में तब तक काम करते रही जब तक कि मैं एडमिट नहीं हो गई। और प्रधानमंत्री जी ने, kejriwal ने तो हाथ खड़े कर दिए थे कि प्रधानमंत्री जी अब हमसे नहीं होगा।
लेकिन वो कहते हैं कि मुझे पीछे से जो है फंड ही रिलीज नहीं किया गया। देखा जाए हर चीज़ के लिए जहां ज़रूरत है उन्होंने आगे एप्लीकेशन लगाई कि इस इस चीज़ के लिए फंड चाहिए, वहां से रिलीज नहीं किया गया। और इस वक्त तो सब कुछ जो देखा जाए kejriwal के हाथ में है ही नहीं।
सब कुछ kejriwal जी के ही हाथ में है। उस टाइम राशन केंद्र सरकार ने उनको दिया, लेकिन उन्होंने जनता तक एक डेढ़ महीने बाद पहुंचाया। तब तक हमारी भारतीय जनता पार्टी का परिवार उनकी दिल्ली की जनता की सेवा करता रहा। ऐसे ही आज भी केंद्र केंद्र सरकार सारी नीतियां उनको देता है। आयुष्मान भारत केंद्र सरकार ने उनको दिया, लेकिन वो नहीं दे रहे आगे जनता तक, तो हम क्या कर सकते हैं? केंद्र सरकार कहाँ तक वो पूछ ही सकती है ना, क्यों नहीं कर रहे हैं। अगर आगे नीतियाँ हमारी नीचे दिल्ली सरकार की नहीं पहुँचा रही है, केंद्र सरकार सबको सामान्य रूप से नीतियाँ देता है, सारी फैसिलिटीज़ देता है, बट अगर वो नहीं नीचे हमारी जनता तक पहुँच रही है तो वो केंद्र सरकार की गलती नहीं है, स्टेट की सरकार की गलती है।
अच्छा, कहीं ना कहीं ये भी कहा जा रहा है कि जिस तरह से ये अब लगाया जा रहा है, जब से ये बना हुआ है कोरोना काल से, क्या लगता है दो हज़ार चौबीस के चुनाव आए हैं तो ये लगा दिया गया, उससे पहले भारतीय जनता पार्टी कहाँ थी?
तब तक तो ये पता भी नहीं चला था ये शीश महल भी बन रहा है।
हाँ,
ये तो शीश महल तो बाद में पता चला है कि ये सारा पैसा तो नहीं, आप कह रहे हो ना कि कहते हैं पैसा नहीं, मतलब कि ये दिया गया, ये सब पैसा तो ये चोरी करके रख रहा था ना kejriwal.
लेकिन अब तो लॉकडाउन को खुले हुए भी तो टाइम हो गया।
घर का घर घर बनाने के लिए अंदर ही अंदर इसने पैसा रखा हुआ है ना।
देखिए जो ये आवास है ये उसका खुद का तो है नहीं, यहाँ पे रहने वाले तो है नहीं। अगर दो हज़ार चौबीस में आगे खड़े होते हैं, इलेक्शन में नहीं आते हैं, दिल्ली के कल को मुख्यमंत्री नहीं रहते हैं, तो उस शीश महल में तो वही रहेगा जो यहाँ का मुख्यमंत्री बनेगा दिल्ली में।
देखिए, ये तो जग जाहिर है कि ऐसा कोई सगा नहीं जिसको kejriwal ने ठगा नहीं। उनके अपने लोग भी बारी बारी से जो ईमानदार थे वो निकले, ठीक है। और ये अन्ना हजारे का सहारा लेके जनता को झांसा देके arvind kejriwal आज मुख्यमंत्री बन बैठे। वो पहनते हैं दो सौ के चप्पल, एक ऐसी ही शर्ट पहन के आ जाते हैं, ये दिखावा करते हैं। और किसी भी चीज़ का खुलासा होता है तो वो धीरे धीरे होता है, जनता को तो धीरे धीरे पता चलेगा ना। शराब नीति लाए, अपने कम्युनिकेशन इंचार्ज विजय नैयर के द्वारा इन्होंने एक सौ करोड़ रुपया गोवा के चुनाव में दिया। शराब नीति में दस्तावेजों को हल्का किया इन्होंने, जो लाइसेंस बनने थे उसके दस्तावेजों को इन्होंने इन्होंने हल्का किया, जो विदेशों से लाइसेंस बनने थे उसका हल्का करके, और इन्होंने इनडायरेक्ट वे में पैसा लिया, ठीक है, और उसका ये शीश महल बनाया।
अच्छा,
आज जनता ये जान चुकी है, सभी देखिए सारे अपने आप ही आके यहाँ बोल रहे हैं कि हाँ kejriwal है, हम तो सिर्फ खड़े हैं।
देखिए kejriwal को चोर कह रहे हैं, ठीक है, लेकिन साथ साथ में ये भी कहा जा रहा है कि जो तीन सिसोदिया हो या फिर सत्येंद्र जैन हो या फिर अभी संजय सिंह जो जेल गए हैं, कहीं ना कहीं ये बोला जा रहा है कि ई डी की रेड विपक्ष में ही क्यों पड़ रही है, पक्ष में क्यों नहीं है, क्या वजह है? और ऐसा क्यों बोला जाता है कि जहां ई डी की रेड पड़े वो भाजपा में आ जाए तो वॉशिंग मशीन में धुल जाएंगे?
ये सब विपक्ष की ही नीतियां हैं। उन्होंने ये बात बोली है कि जो भी आ जाएगा भारतीय जनता पार्टी में वो वॉशिंग मशीन से क्लीन हो जाएगा। आप खुद बताइए ना, ई डी की रेट किस पर पड़ेगी? उन्हीं पे पड़ेगी ना जो भ्रष्टाचारी हैं।
ऐसा क्या है कि जैसे शरद पवार को ले लीजिए, उनके घर में ई डी की रेड पड़नी थी, लेकिन रातों रात जब वो भाजपा में आ गए तो ई डी की रेड खत्म हो गई, भाजपा में शामिल भी हो गए, तो क्या जो उन्होंने उस वक्त भ्रष्टाचार किया था वो खत्म हो जाता है?
ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये मनगढ़ंत है कि उनके पास रेड पड़नी थी, हमारे पास कोई प्रूफ नहीं है इस बात का। वो भारतीय जनता पार्टी, ये तो आपकी मीडिया है जो ये उछाल रही है।
ये तो आपकी मीडिया है ना, मीडिया मीडिया जो दिखा देती है, जो देखिए देखिए एक सेकंड, नहीं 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 नहीं, मैं एक आपकी बात का जवाब दे रही हूँ, आपकी बात का
देखिए देखिए जवाब नहीं तो मीडिया, देखिए मैडम वही फैक्ट सामने आते हैं जो हैं।
हम मैं किसी को नहीं कुछ कहूँगी।
आपकी बात का जवाब दे रही हूँ, आपकी बात का जवाब दे रही हूँ, आपकी बात का ही जवाब दे रही हूँ।
आप ये देखिए कि योगी आदित्यनाथ हैं, ऐसे बहुत सारे जो बीजेपी के भी कार्यकर्ता रहे, उनके यहाँ भी उन्होंने रेड डाल डलवाई। ऐसा नहीं है कि पार्टिकुलर किसी एक पक्ष को लेके ये हो रहा है। जो चीज़ें हो रही हैं वो जनता के सामने है, साफ साफ दिख रहा है। ऐसे तो किसी को जेल में नहीं डाला जाता है।
रमेश बिधूड़ी पे देखा जाए जिस तरह से उन्होंने संसद में बोला, विपक्ष के जितने भी थे सबको निलंबित किया गया, चाहे हो आम आदमी पार्टी के संजय सिंह।
अब तो kejriwal की बारी है।
रमेश बिधूड़ी जी जैसे नेताओं की हमारे देश को ज़रूरत है।
हाँ,
वो वही नेता हैं जिनको सच बोलने की इतनी दम है।
क्या संसद में संसद में किसी को उग्रवाद कहना, किसी को गाली देना या किसी से बात करना क्या सही है?
जितने तो तो उग्र तो जिसको उग्रवाद, भाई अभी हम बोलेंगे तो बहुत।
देखिए, वो तो समय पे, सिचुएशन पे डिपेंड करता है। आप कैसी जैसी सिचुएशन रहेगी वैसा तो फिर रिएक्शन तो होगा ना।
हुँ?
मतलब अगर इधर से आए तो रिएक्शन और उधर से आए तो गलत।
उधर से आए गलत नहीं, जो गलत कर रहे हैं। अब आप एक बात बताओ कि शराब के ठेके खोल दिए गए मंदिरों के बगल में, स्कूलों के बगल में, ये क्या उचित है? हाँ, और एक के साथ एक फ्री शराब, ये क्या उचित है? एक घर में जो एक आदमी दस हज़ार कमाता है वो शराब में पहले जा रहा है। घर की व्यवस्था, घर की में जो बच्चों की पढ़ाई भविष्य में खर्च होना चाहिए बच्चों के, वो सब कहाँ जा रहा है? तो शराब के।
बच्चों के हाथ में बोतलें आ चुकी थी, ये देखो ना,
लेकिन ये भी बोला जा रहा है कि इंडिया अलायंस से कहीं ना कहीं भाजपा डर गई है, इसलिए इसलिए जो विपक्ष है, विपक्ष को मजबूत देखकर उनके जो अच्छे नेता हैं या अच्छे मंत्री हैं काम करने वाले, उनको जेल में डलवाया जा रहा है। और कहीं ना कहीं ये भी बोला जा रहा है कि अगला नंबर जो है वो कहीं ना कहीं kejriwal का है।
अगर बहन जी, मैं आपका नाम राधिका शर्मा जी, मैं अनिला शर्मा हूँ।
हाँ जी, राधिका शर्मा।
<laughs> आप एक बात बताओ, अगर भ्रष्टाचार लोग, भ्रष्टाचारी चोर अच्छे हैं तो फिर चोर लोग कैसे हैं? हुँ? आप एक बात बताओ मुझे कि अगर भ्रष्टाचारी वो नहीं है तो फिर भ्रष्टाचारी कैसे होते हैं? चोरी उन्होंने की, शराब में घोटाले उन्होंने किए। हुँ? इसको आप देख रही हैं कि शिक्षा व्यवस्था, स्वास्थ्य व्यवस्था, परिवहन व्यवस्था, सारी व्यवस्थाएं चरमराई हुई हैं आज की डेट में। उन सब पे kejriwal को बदल के जिस तरह घुन लगता है ना किसी पेड़ में या किसी लकड़ी के उसमें और उसको चाट जाता है, उसी तरह आज दिल्ली का हाल हो रहा है।
अच्छा, साथ साथ में अभी जो यहाँ पे बोल रहे थे वो ये भी कह रही थी, साथ में कोई जो महिला इससे पहले यहाँ पे बोल रही थी, उन्होंने बोला था कि हम चाहेंगे कि kejriwal आने वाले वक्त में अपने शीश महल के जो द्वार हैं वो आम नागरिकों के लिए खोले, ताकि वो भी देख पाए कि अंदर से दिखने में कैसे लगता है। उसके लिए क्या कहेंगे आप, क्या लगता है वाकई में खोलना चाहिए जनता के लिए?
मैं वाकई उन्हें खोलना चाहिए और उन्हें बताना चाहिए कि देखिए हमने ये बनवाया है और हम आम नागरिक हैं, आम जनता के लिए हमारा दरवाज़ा खुला है।
खोल के तो देखना तो चाहिए ना, बिल्कुल पता तो चले अंदर क्या है। हम भी हम भी तो देखना चाहते हैं ना, देखें तो सही क्या क्या है शीश महल में, जो इतना बढ़िया उसने अपना कोरोना काल में बना दिया है, तो क्या चीज़ है इसके अंदर जो उसने हम सब जनता को छोड़कर सिर्फ शीश महल की तरफ ध्यान दिया है।
ये होना चाहिए।
और आप ये देखो ना, जो कुछ चीज़ें ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो हमें पर्दे में रखनी चाहिए। बच्चों के हाथ में बोतलें, महिलाओं को आ, पिंक आ, वो बार खुलवा दिए, ये कोई ये तरीका है? ये आप देखो ना, ये मर्यादा से बाहर था ये काम सब करना। बच्चों को तुम सरेआम, अब बच्चे एक जगह जगह पे बोतलें लेके एक के साथ एक फ्री ले लेके घूम रहे हैं, जैसे उनको कैंपा मिल गई हो।
अच्छा, क्या लगता है?
बगल में कोचिंग सेंटर है और कोचिंग के बगल में शराब, बियर बार, क्या कहते हैं उसे, शराब की दुकानें हैं। अब बोलिए,
अच्छा, हॉस्पिटल के साथ भी है।
महिलाएं तो पर्दे में रहती हैं, बिल्कुल महिलाएं तो पर्दे के अंदर रहती हैं, उनको भी पिंक पिंक बार पिंक बार का काम वो दे दिया थी।
अगर माता पिता अपने बच्चों को पढ़ने के लिए भेजते हैं और बच्चा वहाँ से भटक के शराब की दुकान में जाएगा तो माँ बाप कब काम करेंगे, घर चलाएंगे कि पीछे पीछे दौड़ेंगे?
देखो क्या बढ़िया काम करा है।
arvind kejriwal को देश की व्यवस्था सुधारनी चाहिए थी, जो बच्चों का भविष्य संवारना चाहिए था, और जो उन्होंने बावन करोड़ लगा दिए वो बच्चियों और जो आने वाली पीढ़ी है उसके भविष्य के लिए लगाना चाहिए था, तो कितने बच्चे पढ़ जाते।
और जिस तरह से kejriwal के यहाँ पे शीश महल की प्रदर्शनी चल रही है, जिस पे कहना है कि जनता के लिए खोलना चाहिए, जनता को भी देखना चाहिए अंदर से शीश महल लगता कैसा है। अगर आम नागरिक हैं और आम जनता में से ही आए हैं तो आम जनता के लिए इसको भी खोलना चाहिए। आपकी क्या राय, अपनी राय हमारे साथ जरूर साझा करें। इन्हीं सब खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए saugandh tv. कैमरामैन किशन के साथ राधिका शर्मा।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।